नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे CSC से नया pan card kaise apply karen. तो अगर आप CSC VLE हैं और CSC के द्वारा नया pan card apply करना चाहते हैं तो इस वीडियो में इसकी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि CSC से नया pan card apply kaise karen और इसके लिए आपको कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखना है। तो अगर आपने अभी तक CSC के माध्यम से कोई भी नया pan card apply नहीं किए हैं और पहली बार आप CSC के माध्यम से नया pan card बनाने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप यह जानना चाहते हैं कि pan card में नाम, उम्र, जन्म तिथि, फोटो तथा सिग्नेचर इत्यादि में किसी भी तरह की चेंज या फिर अपडेट करना है तो कैसे करें, तो इन सभी टॉपिक के वीडियो आप हमारे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। तो आइए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इसके लाइव प्रोसेस को। दोस्तों, CSC से नया pan card apply करने के लिए सबसे पहले आपको डिजिटल सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। उसमें आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना CSC ID तथा पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा को फिल करके साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे आप डिजिटल सेवा के पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। और वहां पे आपको ऊपर में सर्च का एक आइकन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक करके PAN लिख के सर्च करना है, जिससे नीचे में आपका pan card e KYC service का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक कर लेना है, जिससे आप UTI की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको VLE यूजर के नीचे में क्लिक हेयर का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है, जिससे आप इस वेबसाइट पे लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको अप्लाई न्यू पैन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिसके नीचे में application for new PAN 49A का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक कर लेना है। जिसके बाद आपके सामने इस टाइप की एक पॉपअप विंडो खुलेगी, इसे आपको ओके कर देना है। जिसके बाद फॉर्म 49A खुल जाएगी, जिसे नया pan card बनाने के लिए भरना पड़ता है। और उसके नीचे आपको फिजिकल मोड तथा डिजिटल मोड दोनों ऑप्शन दिखाई देगा। आप जिस भी ऑप्शन से बनाना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें। तो मैं फिलहाल आपको यहाँ पे फिजिकल मोड में अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। फिजिकल मोड में होता क्या है कि जो आप पैन अभी अप्लाई करेंगे 49A, इसका आपको प्रिंट आउट लेना है, उसमें आपको कस्टमर का, ग्राहक का दो फोटो चिपकाना है और उसी में आपको साइन भी कराना है और उसी फॉर्म को स्कैन करके इसके पोर्टल पर फोटो, सिग्नेचर तथा फॉर्म को अपलोड करना है तथा उसी फॉर्म को बाद में आपको UTI के ऑफिस में भी भेजना पड़ता है। और डिजिटल मोड में होता क्या है कि इसमें आपका आधार ई सिग्नेचर के बेसिस पे बनता है, जिसमें कस्टमर का आधार की ही फोटो ऑटोमेटिक आ जाती है यहाँ पे और डिजिटल साइन से वेरीफाई कर लिया जाता है, जिसमें pan card बनने के बाद pan card में कस्टमर का सिग्नेचर के जगह पे ब्लैंक होता है, जिसे बाद में कस्टमर को वहाँ पे सिग्नेचर करना पड़ता है। तो फिजिकल मोड को सेलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और यदि आप किसी इंडिविजुअल आदमी का pan card बना रहे हैं तो यहाँ पे इंडिविजुअल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करें। फिर उसके नीचे आपको एनआरआई कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा। यदि आप भारत से बाहर में रहते हैं, किसी दूसरे देश में रहते हैं तो इसमें यस करें, और अगर आप भारत के ही रहने वाले हैं और भारत में ही रहते हैं तो नो करें। और फिर नीचे में pan card मोड में आपको दो मोड देखने को मिल जाएगा। पहला मोड है both physical pan card and e pan card. अगर आप इस मोड को सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आपका फिजिकल pan card भी बन के आपके घर पे आएगा और आपके ईमेल आईडी पे ई pan card भी आएगा। और दूसरा ऑप्शन ई पैन ओनली को सेलेक्ट करते हैं तो उसमें आपका physical pan card, pan card की हार्ड कॉपी बन के आपके घर पे नहीं आएगी। इसमें सिर्फ आपके ईमेल आईडी पे ई pan card मिलेगा। तो यहाँ पे आप बोथ वाले ऑप्शन को जरूर से सेलेक्ट कर लें यदि आप चाहते हैं कि आपका ओरिजिनल pan card बन के घर आए तो। उसके बाद नीचे में सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, जिससे पर्सनल डिटेल की पेज खुल जाएगी। यहाँ पे आपको सेलेक्ट नेम टाइटल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यदि आप किसी लेडीज का बना रहे हैं तो उसमें आपको श्रीमती या कुमारी में से कोई एक ऑप्शन को चुन लेना है और यदि किसी जेंट्स का pan card apply कर रहे हैं तो श्री वाले ऑप्शन को चुनें। लास्ट नेम या सर नेम का है तो इसमें उस ग्राहक का लास्ट नेम को डालें, फर्स्ट नेम को नहीं डालना, उसके टाइटल यानी सर नेम को यहाँ पे डालें और फिर फर्स्ट नेम वाले ऑप्शन में उसका फर्स्ट नेम डालें और यदि कोई मिडिल नेम भी है तो यहाँ पे आप मिडिल नेम को डाल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे नेम ऑन कार्ड में ऑटोमेटिक आपका जो भी नाम कार्ड में छप के आएगा, फुल नेम यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए रेफरेंस नंबर का एक पॉपअप विंडो आया है, ये हो सकता है आपको पहले ही आ गया हो या फिर थोड़ा लेट से आए, तो इसमें आप ओके कर दें। और उसके नीचे में आपका ऑप्शन मिल रहा है क्या आप किसी दूसरे नाम से भी जाने जाते हैं। अगर आपका कोई दूसरा भी नाम है तो इसमें आप यस करें, या फिर आपने जो ऊपर नाम फिल किया सिर्फ वही नाम है तो इसमें आप नो करें। उसके नीचे जेंडर आपका ऑटोमेटिक सेलेक्ट आएगा यदि आपने ऊपर में टाइटल को सेलेक्ट किया है श्री या श्रीमती या फिर कुमारी को तो। फिर उसके नीचे डेट ऑफ बर्थ आएगा, तो यहाँ पे आपको अपने आधार में जो भी डेट ऑफ बर्थ है D D M M Y Y Y वाले ऑप्शन में आपको यहाँ पे लिख लेना है। और फिर उसके नीचे एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और यहाँ से रेसिडेंस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। फिर रेसिडेंट स्टेट में आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उसे चुनें और फिर नीचे में ऑफिस स्टेट का ऑप्शन आता है, उसे आप चाहे तो चुन सकते हैं। pan card की जो डिलीवरी दिया जाएगा वो ऑफिस में दिया जाएगा, तो उसके लिए आपको हो सकता है आगे अलग से कुछ डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड करने के लिए कहा जाए, तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं। और फिर नीचे आ जाएं, यहाँ पे आपको आधार नंबर वाले ऑप्शन में अपना आधार कार्ड के नंबर को डालना है और फिर टेब बटन को दबाना है, जिससे आपको री इंटर आधार नंबर मांगा जाएगा। तो फिर से आप वही आधार नंबर यहाँ पे डाल के ओके करें और उसके नीचे में आपके आधार कार्ड में जो भी नाम लिखा हुआ है उसी टाइप के यहाँ पे फुल नेम आपको टाइप करना है और फिर नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे डॉक्यूमेंट डिटेल के ऑप्शन खुल जाएगी। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट वाले option Aadhaar card issued by U I D I in copy को सेलेक्ट कर लेना है, अपना आइडेंटिटी प्रूफ में भी, एड्रेस प्रूफ में भी और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में भी। और फिर नीचे में मेक पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें, जिससे आप पेमेंट गेटवे में रीडायरेक्ट हो जाएंगे और आपको अपने CSC वैलेट यानी डिजिटल सेवा की वैलेट से कुछ अमाउंट यहाँ पे कटाना है, जो अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है। और फिर आपको यहाँ पे अपना डिजिटल सेवा की पासवर्ड को डाल के वैलिडेट कर लेना है और उसके बाद फिर वैलेट का आपको पिन डालना है और पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे आपका पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। और यहाँ पे आपको ऑथेंटिकेशन की एक पॉपअप विंडो आएगी, जिसमें आपका रेफरेंस नंबर दिखाई देगा, इसे आप ओके कर दें और बाकी के डिटेल को आप फिल करें। यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट डिटेल का ऑप्शन आएगा, तो इसमें आपका आईएसडी कोड वाले ऑप्शन में यदि आपका इंडिया आ रहा है तो ठीक है, या फिर आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। और फिर टेलीफोन या मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में आप अपना मोबाइल नंबर डालें और उसके बगल में आए ईमेल आईडी में आप जिस भी ईमेल आईडी में अपना ई pan card प्राप्त करना चाहते हैं वही ईमेल आईडी यहाँ पे डालें और स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आएँ और फिर पेरेंट डिटेल वाले ऑप्शन में यदि आप चाहते हैं कि आपके pan card में आपका फादर का नाम प्रिंट होके आए तो यहाँ पे इस नो वाले ऑप्शन को टिक कर दें और उसके नीचे में आपको फादर का लास्ट नेम सबसे पहले डालना है, यानी कि सर नेम को सबसे पहले डालना है। उसके बाद फर्स्ट नेम वाले ऑप्शन में फर्स्ट नेम को डालना है और उसके नीचे मदर नेम का ऑप्शन आता है, तो इसे आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। और नीचे में आपको यहाँ पे फादर नेम का ऑप्शन दिखाई देगा और फिर नीचे आए जहाँ पे आपको नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे एड्रेस डिटेल खुल जाएगी। इसमें आपको अपना कंप्लीट एड्रेस फिल करना है जो आपके आधार कार्ड में है। फिर सबसे नीचे आए, नीचे में आपको यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम को सेलेक्ट करना है कि आपका इनकम का सोर्स क्या है। तो इनमें से आपका जो भी सोर्स ऑफ इनकम है उसे चुनें, फिर नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, जिसके बाद यहाँ पे एक मैसेज आएगा, please check AO code detail. तो आपके एरिया का जो भी एओ कोड होगा वो आपका यहाँ पे शो हो जाएगा, आपका area code, AO type, range code और ए ओ नंबर। तो इसमें आपको एकदम से नीचे आ जाना है और उसके नीचे आपको रिप्रेजेंटेटिव का ऑप्शन मिलेगा। तो ये वाला ऑप्शन माइनर पैन कार्ड के लिए है, जिसकी उम्र 18 वर्ष से कम है उसके लिए ये वाला भरना ज़रूरी है। तो मैं फ़िलहाल इसे यहाँ पे छोड़ रहा हूँ और नीचे में सेलेक्ट कैपेसिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हिम सेल्फ हर सेल्फ को सेलेक्ट कर लेना है, जिससे नीचे में वेरीफायर नेम आ जाएगा ऑटोमेटिक, जिसके नाम से आप पैन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं। और वेरिफिकेशन प्लेस में आप जिस भी प्लेस से अप्लाई कर रहे हैं उस प्लेस का नाम आप यहाँ पे डाल लें और नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जिसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड की ये पेज खुलेगी। इसमें आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना नहीं है और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिससे आपके पैन कार्ड की रिसीविंग कॉपी का प्रिंट आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और स्क्रॉल डाउन करने पे डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा। इसमें क्लिक करके आप पीडीएफ के फॉर्म को डाउनलोड कर लें और फिर पैन कार्ड की रिसीविंग को यहाँ से आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके प्रिंट कर लें। इसके फॉर्म को भी पीडीएफ में जो आपने डाउनलोड किया है उसे भी ओपन करके प्रिंट आउट ले लें, जिसमें आपको एक फोटो यहाँ पे लगाना है और एक फोटो यहाँ पे लगाना है और इसके नीचे में आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है कस्टमर का, और एक सिग्नेचर आपको फोटो में होगा जो कि फोटो से शुरू होके नीचे फॉर्म तक करना है। और इसका दूसरे पेज में भी एक नीचे में सिग्नेचर का ऑप्शन दिया है, उसमें भी आपको कस्टमर का सिग्नेचर करना है। और फिर आधार कार्ड की एक जेरॉक्स कॉपी इसमें अटैच करना है, उसमें भी कस्टमर का सिग्नेचर करना है। और इन तीनों फॉर्म को स्कैन करके आपको पीडीएफ में सेव कर लेना है। यदि आप फोटो और सिग्नेचर को अलग-अलग अपलोड करना चाहते हैं तो उसे भी आप कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको पीडीएफ के माध्यम से इसे कैसे अपलोड करें दिखाने वाला हूँ। तो इतना काम करने के बाद वापस से आपको फिर से इसी वाली वेबसाइट पे आना है। यदि आपका ये वेबसाइट लॉग आउट हो गया तो फिर से वही प्रक्रिया अपना के आप इसमें लॉगिन हो लें और फिर अप्लाई न्यू पैन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें तो नीचे में आपको अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें क्लिक करते हैं आपने जो भी पैन कार्ड अप्लाई किया है उसकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगा और जिसका भी आप पीडीएफ फाइल को अपलोड करना चाहते हैं फोटो सिग्नेचर को, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, अपलोड और दूसरा ऑप्शन है क्रॉप एंड अपलोड। मतलब ये अपलोड वाले ऑप्शन पे आप तभी क्लिक करें जब आपने फॉर्म और फोटो सिग्नेचर को अलग-अलग करके सेव करके रख लिए हैं, नहीं तो फिर यदि आपने सिर्फ पीडीएफ बना के रखा है तो क्रॉप एंड अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जिसके बाद यहाँ पे ब्राउज वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और अपने पैन कार्ड की पीडीएफ फॉर्म को सेलेक्ट कर लें और अपलोड पीडीएफ फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और थोड़ा वेट करें, आपका फाइल यहाँ पे आपको अपलोड होके दिखाई देगा। उसके बाद आपको फोटो और सिग्नेचर को क्रॉप करना है, तो जिस भी पेज में आपका फोटो और सिग्नेचर है उस पेज पे क्लिक करें, जिससे वही पेज आपका यहाँ पे बड़ा होके दिख जाएगा। फिलहाल मैं इसे ब्लर करके आपको दिखा रहा हूँ तो आपको उतना क्लियर से समझ में नहीं आ रहा होगा। और फिर यहाँ पे आपको पेज में जहाँ पे आपका फोटो चिपका हुआ है उस स्थान पे फोटो वाले एरिया पे आपको अपना माउस से ड्रैग करना है और जितना आप फोटो कट आउट करना चाहते हैं, क्रॉप करना चाहते हैं, उसे सेलेक्ट कर लें और ऊपर में आपको क्रॉप का ऑप्शन मिल जाएगा, उसमें क्लिक कीजिएगा तो आपका फोटो क्रॉप हो गया सामने में दिखाई देगा। उसी तरह फिर से दोबारा से सिग्नेचर को क्रॉप करने के लिए इस पेज पे क्लिक करें और सिग्नेचर वाले एरिया को सेलेक्ट करके क्रॉप इमेज पर क्लिक करें तो यहाँ पे आपका सिग्नेचर भी क्रॉप होके आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ नीचे में फोटो और सिग्नेचर का एक आइकन देखने को मिल जाएगा। तो ऊपर में आपने जो भी फोटो यहाँ पे क्रॉप किए हैं उसमें आपको क्लिक करके रखना है और फिर इसमें आपको ड्रैग करके उस फोटो को यहाँ से छोड़ देना है, जिससे ऊपर की फोटो यहाँ पे आपका नीचे में आ जाएगा। वैसे ही सिग्नेचर को भी आप यहाँ से माउस की बटन क्लिक करके रखें और ड्रैग करके सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे छोड़ दें तो सिग्नेचर भी आपका यहाँ पे आ जाएगा। और फिर नीचे में आपको अपलोड पिक्चर एंड सिग्नेचर का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको क्लिक कर लेना है और थोड़ा वेट करें, जिसके बाद आपको वेल डन का मैसेज आएगा और यहाँ पे आपको document uploaded successfully for application number दिखाई देगा। तो समझ जाइए कि आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको कुछ दिनों तक वेट करना है, लगभग चार से पाँच दिन या फिर एक हफ्ता के अंदर में ई पैन बन के आपको मेल पे आ जाएगा और आपका फिजिकल पैन कार्ड भी लगभग दस से पंद्रह या फिर बीस दिनों के अंदर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपके एड्रेस पे पहुंचा दीजिए।
तो दोस्तों, कैसा लगा आपको यह वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को दबा लेना चाहिए, क्योंकि इसी तरह की अन्य महत्वपूर्ण जानकारी की वीडियो आपको हिंदी में हमारे चैनल पर मिल जाती है। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।